चलिए जानते हैं आज शाम की हिमाचल प्रदेश के सभी जिलों की सिलेक्टेड काम की बड़ी खबरों को। पर अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। अब आंखें स्कैन कर मिलेगा राशन, प्रदेश के राशन डिपो में जल्द लगेगी आयरिस मशीनें। जी हाँ, प्रदेश के राशन डिपो में अंगूठा स्कैन करने के बजाय अब आंखें स्कैन करके उपभोक्ताओं को राशन मिलेगा। वहीं आपको बता दें कि प्रदेश के राशन डिपो में आयरिस मशीनें के लिए चेन्नई की ओ एस वाई एस कंपनी को काम सौंपा गया है। उक्त कंपनी राशन डिपो में लगाई जाने वाली एक आयरिस मशीन का एक हज़ार पचास रुपये के हिसाब से प्रतिमाह किराया वसूल करेगी। इसके अलावा मशीनों की मेंटेनेंस भी कंपनी द्वारा ही करवाई जाएगी। वहीं आपको बता दें कि खाद्य आपूर्ति विभाग के पास अभी तक 250 आयरिस मशीनें पहुंच गई है। प्रदेश के राशन डिपो में जल्द ही आई स्कैनिंग सिस्टम शुरू किया जाएगा। राशन डिपो में आयरिस मशीनें लगने के बाद यह सुविधा और भी आधुनिक हो जाएगी। इससे पहले अंगूठा पंच करके उपभोक्ताओं को डिपो में राशन दिया जाता था। अभ्यर्थियों को बड़ी राहत, जेबीटी बैच वाइज भर्ती शुरू करने को मंजूरी, पचास फीसदी पदों पर चलेगी प्रक्रिया। जी प्रदेश के अलग अलग जिलों में जेबीटी की बैच वाइज भर्तियों को फिर से शुरू करने के लिए राज्य चुनाव आयोग ने मंजूरी दे दी है। इस मंजूरी के मिलने के बाद प्रदेश में उन जेबीटी अभ्यर्थियों को बड़ी राहत मिली है, जो बैच वाइज भर्ती शुरू न होने से परेशानी में थे। दरअसल प्रदेश के कुछ जिले ऐसे थे जहां पर बैच वाइज भर्तियों को शुरू करने के लिए शिक्षा विभाग ने परमिशन तो दे दी थी, लेकिन इन भर्तियों को शुरू नहीं किया जा सका था। इस बीच प्रदेश में विधानसभा चुनाव के चलते आदर्श आचार संहिता लागू हो गई और भर्तियों का यह प्रोसेस रुक गया। इस बारे में अभ्यर्थियों की मांग पर शिक्षा विभाग ने चुनाव आयोग को परमिशन के लिए प्रस्ताव भेजा था, जिसे अब मंजूरी दे दी गई है। इसमें पचास फीसदी पदों पर बैच वाइज आधार पर भर्तियों की जानी है। इन भर्तियों के शुरू होने से प्रदेश में जेबीटी के खाली पद भरे जा सकेंगे और छात्रों की पढ़ाई भी प्रभावित नहीं होगी। चंबा में भूकंप के झटके रिक्टर स्केल पर तीन दशमलव चार मापी गई तीव्रता, जम्मू कश्मीर में भी आया जलजला। जय हिमाचल प्रदेश और जम्मू कश्मीर के कई जिलों में शुक्रवार देर रात भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। भारतीय मौसम विभाग ने आज यहां जारी एक विज्ञप्ति में यह जानकारी दी। वहीं आपको बता दें कि रिक्टर पैमाने पर भूकंप की तीव्रता तीन दशमलव चार मापी गई है। भूकंप का केंद्र शिमला से लगभग 350 किलोमीटर दूर चंबा जिले के चौहरा क्षेत्र के निकट बत्तीस दशमलव आठ आठ अक्षांश और छिहत्तर दशमलव जीरो पाँच देशांतर और पाँच किलोमीटर की गहराई पर स्थित था। वहीं आपको बता दें कि भूकंप के झटके जम्मू कश्मीर के सीमावर्ती इलाके में भी महसूस किए गए। भूकंप से जान माल के नुकसान की सूचना नहीं है। दोहरी फैमिली पेंशन की मांग खारिज, प्रदेश उच्च न्यायालय ने प्रार्थी की दर्ज याचिका पर सुनाया फैसला। जी प्रदेश हाईकोर्ट ने दोहरी फैमिली पेंशन की मांग को खारिज कर दिया है। वहीं न्यायाधीश त्रिलोक सिंह चौहान और न्यायाधीश वीरेंद्र सिंह की खंडपीठ ने प्रदेश सरकार की पुनः अवलोकन याचिका को स्वीकारते हुए प्रार्थी इंदु देवी की याचिका को खारिज कर दिया। वहीं आपको बता दें कि कोर्ट ने मामले का निपटारा करते हुए कहा कि पूर्ण राज्य का दर्जा मिलने के पश्चात प्रदेश सरकार के पास अपने कर्मचारियों के सेवा नियमों बनाने की शक्ति अभी निहित हो गई थी। वहीं आपको बता दें कि प्रदेश सरकार ने केंद्रीय सिविल सेवाएं पेंशन नियम उन्नीस सौ बहत्तर को अपनाया था। हालांकि इसके पश्चात केंद्र सरकार द्वारा इन नियमों में किए जाने वाले संशोधन को स्वीकारना या न स्वीकारना प्रदेश सरकार के विवेकाधिकार में ही रहा है।
डिजिटल क्राइम से सचेत रहने की जरूरत, राज्यपाल अर्लेकर ने एचपी में छात्रों को दी साइबर क्राइम की जानकारी। जय हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय के फॉरेंसिक विज्ञान विभाग एवं क्षेत्रीय फॉरेंसिक विज्ञान प्रयोगशाला उत्तरी रेंज धर्मशाला हिमाचल प्रदेश के संयुक्त तत्वाधान में अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन आयोजित किया गया। वहीं दो दिवसीय इस सम्मेलन में राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ अर्लेकर मौजूद रहे। उन्होंने कहा कि आज डिजिटल तकनीक पूरे विश्व भर में व्याप्त हो गई है और हम सब इसी के ही दायरे में आते हैं, वह इसका हिस्सा बन चुके हैं। वहीं पिछले कुछ वर्षों में भारतवर्ष ने इस दिशा में अपना बहुमूल्य योगदान दिया है और निरंतर इस दिशा में आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि डिजिटल युग कब आया आज यह विषय नहीं है, मगर आज इसका उपयोग किस दिशा में हो रहा है यह जानना आवश्यक है। वहीं राज्यपाल ने कहा कि आज अपराध शारीरिक ही नहीं बल्कि डिजिटल अपराधों ने भी समाज में अपने पैर पसार लिए हैं। स्मार्टफोन हैक पर डाटा चुरा रहे ठग, साइबर सेल ने किया अलर्ट, जानकारी लेकर बैंक खाते तक पहुंच रहे शातिर। जे स्मार्टफोन जहां लोगों के काम को सरल बनाने में वरदान साबित हो रहे हैं, तो वहीं स्मार्टफोन यदि गलत हाथों में पड़ जाए तो यह लोगों के लिए अभिशाप भी बन जाता है, क्योंकि साथ ही इससे आपका प्राइवेट डाटा चोरी होने के साथ साथ आपकी जासूसी भी कर सकते हैं। वहीं साइबर सेल शिमला ने इस बारे में एडवाइजरी जारी की है। वहीं आपको बता दें कि साइबर सेल शिमला के एक एएसपी भूपेंद्र सिंह नेगी ने बताया कि विज्ञान की बनाई हर चीज़ की दो पहलू है, सही इस्तेमाल वरदान है तो दुरुपयोग अभिशाप बन सकता है, इसलिए जानकारी रखना जरूरी है। उन्होंने कहा कि tools, text message, files, chats, commercial messaging app content, context और ब्राउजिंग हिस्ट्री सहित फोन पर लगभग सभी कंटेंट को एक्सेस और रिट्रीव कर सकते हैं। वहीं स्पाईवेयर और संभावित मालवेयर से सुरक्षित रहने के लिए साइबर सुरक्षा से संबंधित अमेरिकी सरकार की agency National Counter Intelligence and Security Centre ने एक बुलेटिन जारी किया है ताकि यूजर्स को सर्विलांस टूल से अधिक जागरूक और सुरक्षित रहने में मदद मिल सके। भटिंडा से मनाली घूमने जा रहे चार युवकों की गाड़ी खाई में गिरी, सभी घायल, एक गंभीर पीजीआई रेफर। जे चंडीगढ़ मनाली नेशनल हाईवे पर शुक्रवार देर रात चंडीगढ़ से मनाली जा रही टूरिस्ट थार स्वार घाट के रछो के पास अनियंत्रित होकर 300 मीटर गहरी खाई में लुढ़क गई। हादसे में कार सवार चालक जसनप्रीत सिंह पुत्र सुखजीत सिंह, हरप्रीत सिंह पुत्र मक्खन सिंह, सुरेंद्र पाल पुत्र जगदीप सिंह साल सभी निवासी तलवंडी भटिंडा पंजाब गंभीर रूप से घायल हुए हैं। दलाई लामा से मिले प्रधानमंत्री पेम्पा सेरिंग, तिब्बती समुदाय के हित में लिए फैसले पर की चर्चा। जे निर्वासित तिब्बती सरकार के प्रधानमंत्री पेम्पा सेरिंग ने शुक्रवार को तिब्बती धर्मगुरु दलाई लामा से उनके निवास स्थान में मुलाकात की। पेम्पा सेरिंग ने अपनी इस मुलाकात के दौरान धर्मगुरु से अपने प्रधानमंत्री कार्यकाल की कारगुजारी और विभिन्न मुद्दों पर चर्चा की। वहीं आपको बता दें कि पेम्पा सेरिंग ने धर्मगुरु को हाल ही में उनके देहरादून और नॉर्थ ईस्ट के तिब्बती शरणार्थी शिविरों के दौरे की जानकारी से अवगत करवाया। वहीं धर्मगुरु के साथ हुए इस मुलाकात के दौरान प्रधानमंत्री के तौर पर पेम्पा सेरिंग और उनकी सोलहवें मंत्रिमंडल द्वारा तिब्बती समुदाय के हित में लिए गए फैसलों से सहित अन्य जिम्मेदारियों के निर्वहन को लेकर विस्तृत चर्चा की। वहीं धर्मगुरु ने पेम्पा सेरिंग के अब तक के कार्यकाल में किए गए कार्यों को लेकर अपनी संतुष्टि जताई।
जिसने सांस ली फिर कभी उठ न पाया, हिंदुस्तान के माथे पर भयावह कलंक था भोपाल गैस कांड। दोस्तों, आप लोग जानते ही 3 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी का वह मनहूस दिन जिसने हिंदुस्तान को झकझोर कर रख दिया। वह वह काला दिन था जिसने करीब सोलह हजार लोगों को मौत की नींद सुला दिया। आज भी इस दिन का याद कर रूह कांप जाती है। वहीं मध्य प्रदेश के भोपाल में यूनियन कार्बाइड नामक कंपनी के कारखाने से निकली एक जहरीली गैस ने कईयों के घरों को उजाड़ दिया। किसी का बेटा घर नहीं लौटा तो किसी का सुहाग। वहीं आपको बता दें कि हादसा इतना भयावह था कि गैस के रिसाव से कई लोग शारीरिक अपंगता से लेकर अंधेपन का शिकार हो गए। मिथाइल आइसोसाइनाइड नामक इस गैस से तत्कालीन राज्य सरकार ने सैंतीस सौ सतासी लोगों के मरने की पुष्टि की थी, लेकिन सूत्र कहते हैं कि 8000 लोगों की मौत तो दो हफ्ते के अंदर हो गई थी और लगभग इतने ही गैस से हुई बीमारियों से बाद में मर गए थे। भगवान के घर डाका हनुमान मंदिर का शीशा तोड़ पैसा उड़ा ले गया चोर, वारदात सीसीटीवी कैमरा में कैद। जे सोलन के देवू घाट में कांग्रेस भवन के समीप शनिवार की सुबह चोर ने हनुमान मंदिर का शीशा तोड़कर चढ़त पर हाथ साफ किया। स्थानीय निवासी राजेंद्र गर्ग ने बताया कि उन्होंने पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई है। उन्होंने बताया कि आज सुबह उन्होंने मंदिर के शीशा टूटा हुआ देखा तो इसकी सूचना पुलिस को दी। चोरी की पूरी घटना सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हुई है, जिसमें चोर चोर दीवार की तरफ से आया और पत्थर से मंदिर का शीशा तोड़कर मंदिर की चढ़त उठा ले गया। उन्होंने पुलिस से गुहार लगाई है कि चोर को जल्द से जल्द पकड़ा जाए ताकि सोलन शहर का माहौल खराब न हो। चुनाव के बीच दिल्ली से आए 226 करोड़, केंद्र सरकार ने बचे हुए जीएसटी मुआवजे का किया भुगतान। जय हिमाचल विधानसभा चुनाव के बीच राज्य सरकार को दिल्ली से 226 करोड़ मिले हैं। यह धनराशि जीएसटी कंपनसेशन के बकाया की है, जो जून 2022 में मिलना बंद हो गई थी। लेकिन आपको बता दें कि दिल्ली से आए इस पैसे के कारण राज्य सरकार दिसंबर में लिए जाने वाले लोन को थोड़ा टाल सकी है। दरअसल भारत सरकार ने जीएसटी कंपनसेशन का भुगतान राज्यों को करना बंद किया कर दिया है। इस वजह से मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर ने केंद्रीय बजट की प्री बजट कंसल्टेशन बैठक में इस मुआवजे को बहाल करने की मांग उठाई है। वहीं राज्य का जीएसटी कलेक्शन बढ़ रहा है, लेकिन इतना नहीं कि जो नुकसान हो रहा है उसको पूरा किया जा सके। चार हफ्ते में निपटाए अतिक्रमण के मामले, हाईकोर्ट का एसडीएम राजस्व अधिकारियों को आदेश। जे प्रदेश उच्च न्यायालय ने सड़कों के किनारे अतिक्रमण हटाने को लेकर एसडीएम व दूसरे राजस्व अधिकारियों को आदेश दिए हैं कि वे इन मामलों का निपटारा चार सप्ताह के भीतर कर दें। इसके अलावा जितने भी दीवानी अदालतों में मामले अतिक्रमण को लेकर लंबित पड़े हैं उनको तीन माह के भीतर निपटाने की भी आदेश दिए गए हैं। वहीं कोर्ट ने राजस्व अधिकारियों को लताड़ लगाते हुए कहा है कि उनको कानून की सही जानकारी न होने के कारण बेवजह ही वे अतिक्रमण से जुड़े मामलों को अपने पास निपटारे के लिए रख लेते हैं और इसी कारण दशकों तक ये मामले लंबित पड़े रहते हैं। चलिए वो चलते हैं आज शाम की आखिरी खबर। पश्चिम बंगाल में टीएमसी नेता के घर बड़ा धमाका, पार्टी के तीन कार्यकर्ताओं की मौत।
जी पश्चिम बंगाल में एक बड़ा हादसा पेश आया है। तृणमूल कांग्रेस के बूथ अध्यक्ष राजकुमार मन्ना के घर में हुए धमाके में पार्टी के तीन कार्यकर्ताओं की मौत हो गई है। वही हादसा पूर्वा मेदिनीपुर इलाके में देर रात पेश आया है। भूपति नगर के प्रभारी काजल दत्ता ने बताया कि पूर्वा मेदिनीपुर में टीएमसी बूथ अध्यक्ष के आवास पर धमाका हुआ है। मौके से तीन शव बरामद किए गए हैं, लेकिन उनकी पहचान नहीं हो पाई है। हादसे में कुछ लोगों के घायल होने की भी सूचना है। वहीं आपको बता दें कि जोरदार धमाके में बूथ अध्यक्ष का पूरा घर ढह गया। हादसे की सूचना मिलते ही पुलिस घटनास्थल पर पहुंची और शवों को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेजा। गंभीर रूप से घायल व्यक्तियों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। दोस्तों, आज शाम की खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।